नमस्कार दोस्तों आयरुवेदर में फारस चका चक में आपका स्वागत है दोस्तों आप इस वीडियो को देख वी चुके हैं लेकिन हम आपको ये वीडियो फिर से क्यों दिखा रहे हैं आप इसको देखिए ये है बर्गत का पेड जिसको हम कहते हैं बानियन ट्री ये फिर इसके बहुत सारे लाव है जिसको एक वीडियो में कवर करना बहुत ही ज्यादा मुस्किल है क्योंकि वीडियो ज्यादा लंबी हो जाएगी तो आप लोग देखते देखते बोर हो जाएंगे इसलिए हमने इसका दूसरा पार्ट बनाया है जिसमें मैं आज आपको इसके बारे में बहुत ही अच्छा लाव बताने चला हूँ जो कि बहुत ज़्यादा है नौजवानों के लिए दोस्तो आप जानते हैं कि ये सेक्स पावर को बढ़ाता है जिसको हम कह सकते हैं कि जो प्री मेच्चोर एजैकुलेशन होता है जिसको हम कहते हैं सिग्रफदन उसको ये दूर करता है आज कल के युवाव में यह बहुत ज़्यादा दिक्कत है कि वो सिग्रफदन से परिसान रहते हैं उनकी साधी सुदा लाइफ बेकार हो जाती है दोस्तो मैं आपको नहीं चाहता हूँ कि आप इस समस्या से जहलें और सरमिंदब हो जाएं क्योंकि ऐसे में रिस्ते खराब हो जाते हैं और पत्नियां दूसरों के सहारे जीने लगती है तो दोस्तो आज हम जो नुस्का इसमें बताएंगे वह बहुत ही कारगर होगा और उसका क्या है ये बर्गत का पेर बर्गत के पेर के बहुत सारे फाएदे हैं इसका ज़ड़ है उसका अलग हुपियोग मिला जाते हैं ये पत्ति देख रहे हैं आप पत्ति का अलग यूज है जो तनाख है यानि च्스타ल उसके अलग यूज़ है और जो बरगत की जटा है जिसको हम दाढ़ी बोलते हैं इसके बहुत ज़्यादा लाभ है इसका वीडियो मैं अफ्लोड कर चुगा हूँ जो पत्ती है इसका भी वीडियो मैं आपको पत्ती दिखा दे रहा हूँ जो पत्ती है इसका भी वीडियो पिछली वाली वीडियो इस चैनल पर अपलोड हुई है तो फ्रेंड्स हम बात करें अगर इस बरगत के व्रिच के फल की तो आज हम बात करेंगे इसके फल की तो आप जैसा कि इसमें देख सकते हैं जो आपको वीडियो में दिखाया जा रहा है स्क्रीन में यह है इसका फल इसका उपयोग अगर आप करते हैं तो आपके मरदाना ताकत को बढ़ाती है सेक्स पावर को बढ़ाएगी यानि आपकी छमता को बढ़ा देगा दोस्तों कम से कम अगर आप इसका एक महिने तक इस्तमाल करते हैं तो जो लोग देखते ही अस्खलित हो जाते हैं जिन लोगों का वीरिन नहीं संभल पाता है एक या दो मिनट संभल पाता है वो समझ लेजिए कि इसको यूज करेंगे अगर 30 दिन तक तो मैकसिमम मैं आपको बता दूँ 30 मिनट से 45 मिनट तक उनकी पावर हो जाएगी हाँ लेकिन उसमें कुछ अनुभा भी चाहिए होता है जो कि आपको धेरे धेरे बन जाएगा लेकिन सुरवाती में आपको इतना मिल जाएगा टाइम दोस्तों बहुत ही कमाल का नुसका है ये यूजफुल है आजमाया हुआ नुसका है और हम लोग क्या करते हैं ये चोटी मोटी गहास को जड़ी बूटी को देकर इग्नोर कर देते हैं सोचते हैं कि इसमें कुछ भी नहीं नहीं दोस्तों आयर्वेस से ही इलोपैत बना है आप सायद भूल रहे हैं आयर्वेस में बहुत ज़्यादा ताकत होती है तो दोस्तों अगर आप इसके फल का जो फल है इसका चूरन बना लिजिए सुखा कर छाया में इसका चूरन बना लिजिए चूरन बनाने के बाद सुबा साम एक एक चमच दूद के साथ खाए 30 दिन तक बहुत ज़्यादा बड़ी बात नहीं 30 दिन तक लेजिए इसके बाद देखी फिसके परड़ाम यकीन मानिए बहुत ज़्यादा अच्छे रिजल्ट मिलने वाले हैं आपको आपकी बीवी आपसे खुश रहेगी तो दोस्तों उमीद करता हूँ ये नुस्का आपको समझ में आ गया होगा और कैसे लेना है ये भी समझ में आ गया होगा और अगर वीडियो समझ में आई हो पसंद आई हो तो लाइक कर दिजिए शेयर कर दिए और चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर दिजीगा वीडियो को देखने के लिए और अन तक रहने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद